नमस्कार, मैं हूँ रश्मि किरण और आप देख रहे हैं India Time 24 News. delhi की शराब नीति मामले में जेल से जमानत पर रिहा हुए आम आदमी पार्टी के प्रमुख और delhi के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने बड़ा दाव चला है। उन्होंने दो दिनों के बाद delhi से मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा देने की घोषणा की है और समय से पहले चुनाव कराने की मांग की है। लोकसभा चुनाव में delhi की सभी सीटों पर हार के बाद अरविंद केजरीवाल का पार्टी और delhi को politics पैरालिसिस से निकालने के लिए ये बड़ा दाव माना जा रहा है। भ्रष्टाचार के मामले में जमानत पर रिहा होने के बाद अरविंद केजरीवाल ने कहा है कि वो अग्नि परीक्षा देने के लिए तैयार है और अपनी बेगुनाही साबित करने के बाद ही जनता की अदालत में जाएँगे। अब आइए जानते हैं, राजनीतिक घटनाक्रम को समझते हैं और जानते हैं कि भ्रष्टाचार के मामले में गिरफ्तार होने के बाद अरविंद केजरीवाल ने delhi के मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा नहीं दिया था और अब जेल से रिहा होने के बाद क्यों इस्तीफा देने के लिए तैयार हो गए हैं। जबकि झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने गिरफ्तारी के पहले ही इस्तीफा दे दिया था। अब ऐसा क्या हो गया जो जेल से ही रिहाई के बाद अरविंद केजरीवाल ने न केवल इस्तीफा देने का ऐलान कर दिया है, बल्कि delhi में समय से पहले चुनाव कराने की बात भी कही है। इस्तीफे के ऐलान के पीछे क्या अरविंद केजरीवाल की कोई मजबूरी है या फिर उनका कोई गेम प्लान है? बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने जमानत की रिहाई की शर्त के रूप में मुख्यमंत्री को कार्यालय में प्रवेश करने और किसी भी आधिकारिक फाइल पर हस्ताक्षर करने पर रोक लगा दी है। सुप्रीम कोर्ट ने भले ही अरविंद केजरीवाल को जमानत पर रिहा तो कर दिया है, लेकिन राजनीतिक और प्रशासनिक रूप से पंगु भी बना दिया है। अरविंद केजरीवाल की सरकार पूरी तरह से राजनीतिक और संवैधानिक संकट में फंस गई है और इस संवैधानिक संकट से निकलने के लिए और सरकार को बचाने के लिए अरविंद केजरीवाल ने ये ट्रंप कार्ड चला है। उन्होंने अपने भाषण में भी सुप्रीम कोर्ट की शर्त का जिक्र किया है और कहा है कि लोगों को ऐसा लगता है कि वो सीएम के रूप में काम नहीं कर पाएंगे और इसीलिए उन्होंने जनता की अदालत में जाने का फैसला किया है। दूसरी ओर चूंकि अरविंद केजरीवाल कोई सरकारी फाइल पर हस्ताक्षर नहीं कर सकते हैं, ऐसी स्थिति में वो विधानसभा का सत्र बुलाने के लिए उपराज्यपाल को सिफारिश भी नहीं भेज सकते। रिपोर्ट के मुताबिक अरविंद केजरीवाल को जमानत तो मिल गई है, लेकिन उनकी सरकार संवैधानिक संकट में फंस गई है। ऐसी स्थिति में निकलने के लिए अरविंद केजरीवाल ने ये दांव चला है। भ्रष्टाचार के आरोप में जेल जाने के बावजूद उन्होंने मुख्यमंत्री पद नहीं छोड़ा, लेकिन अब मुख्यमंत्री पद का ऐलान किया है, अब मुख्यमंत्री पद छोड़ने का ऐलान किया है और जल्द ही चुनाव की मांग की है। इससे वो जनता से संदेश देना चाहते हैं कि उन्हें मुख्यमंत्री पद से कोई मोह नहीं है और इस दाव के जरिए वो delhi के लोगों की सहानुभूति हासिल करना चाहते हैं।
लोकसभा चुनाव के दौरान अरविंद केजरीवाल जमानत पर रिहा हुए थे। चुनाव प्रचार के दौरान उन्होंने बीजेपी पर जमकर हमला बोला था और आरोप लगाया था कि बीजेपी उन्हें जानबूझकर जेल भेजना चाहती है। यदि जनता उन्हें वोट कर देगी और उनकी ताकतवर, उन्हें ताकतवर बना देगी तो फिर बीजेपी उन्हें जेल नहीं भेज पाएगी। अरविंद केजरीवाल की अपील का delhi की जनता पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा। delhi की सभी सात लोकसभा सीट बीजेपी फिर से जीत गई और अरविंद केजरीवाल का दांव फेल रहा था। लोकसभा चुनाव में delhi की सभी सातों सीट पर पराजय से अरविंद केजरीवाल और उनकी पार्टी को करारा झटका लगा था। लोकसभा चुनाव में delhi, हरियाणा, पंजाब, गुजरात और असम में 22 सीटों पर आम आदमी पार्टी ने चुनाव लड़ा था, लेकिन केवल पंजाब में तीन सीटें जीतने में सफल रही थी। हालाँकि 2014 और 19 के मुकाबले एक सीट बढ़ी थी, लेकिन जैसा अरविंद केजरीवाल दावा कर रहे थे वैसा कुछ नहीं हुआ। अब हरियाणा और जम्मू कश्मीर के विधानसभा चुनाव है। हरियाणा विधानसभा चुनाव में कांग्रेस और आम आदमी पार्टी फिर आमने सामने है। इसके साथ ही इन पार्टियों का भाजपा से भी मुकाबला है। रिपोर्ट के मुताबिक आम आदमी पार्टी और कांग्रेस दोनों के वोट एक ही हैं। ऐसे में कोई भी पार्टी अपना वोट बैंक नहीं छोड़ना चाहती। ऐसे में अरविंद केजरीवाल सीएम पद से इस्तीफा का दावा जो खेल रहे हैं, हरियाणा चुनाव में अपनी छवि चमकाने की कोशिश कर रहे हैं। दूसरी ओर बीजेपी ने भी केजरीवाल के इस्तीफे की घोषणा को उनका पीआर स्टंट करार दिया है। बीजेपी नेताओं का कहना है कि आम आदमी पार्टी पूरी तरह से भ्रष्टाचार में डूब गई है और जैसा कि अरविंद केजरीवाल ईमानदार नेता के रूप में खुद को पेश करते हैं, अब जनता उन पर विश्वास नहीं कर रही है। पूरे देश के लोग समझ गए हैं कि उन्होंने ईमानदारी की आड़ में भ्रष्टाचार का मुखौटा पहन रखा है और इस तरह से वो अपनी छवि निखारने की कोशिश कर रहे हैं। इसके पहले सोनिया गांधी ने मनमोहन सिंह को प्रधानमंत्री बनाकर पीछे से सरकार चलाई थी और अब अरविंद केजरीवाल भी वही कोशिश कर रहे हैं। लेकिन जनता ने लोकसभा चुनाव से में भी आम आदमी पार्टी को नकार दिया था और अब विधानसभा चुनाव में भी नकार देगी। अभी लेंगे एक छोटा सा ब्रेक और ब्रेक के बाद वापस लौटेंगे दूसरी खबर पर।
साधना हॉस्पिटल पालम में स्थित, जहाँ उपलब्ध है 24 घंटे आपातकालीन सेवाएँ, आईसीयू, ऑपरेशन थिएटर, खून व पेशाब जाँच की सुविधा, अल्ट्रासाउंड और एक्सरे। डॉक्टर अशोक गौड़ द्वारा संचालित 50 बेड्स का मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल, जहाँ उपलब्ध हैं चाइल्ड केयर और प्रसूति व स्त्री रोग विशेषज्ञ, आधुनिक तकनीक से परिपूर्ण एकमात्र मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल, जहाँ पर सभी प्रकार के कैशलेस और इंश्योरेंस की सुविधा उपलब्ध है। एक बार सेवा का मौका जरूर दें। हमारा पता है N Z A six three five Rajnagar part one, main Palam road, new Delhi one one zero zero forty five. Phone number है zero double one four nine three two three eight double one और nine three one zero eight one five six four three.
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। उदयपुर के सुखेर थाना क्षेत्र से एक बड़ी खबर सामने आई है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो सुखेर थाना के हाथों एक बड़ी कामयाबी लगी है। थाना ने एक युवक का अपहरण कर उसे बंधक बनाकर उसके साथ मारपीट करने के मामले में दो आरोपियों को गिरफ्तार किया है। वहीं पुलिस को अभी भी मामले में एक अन्य फरार आरोपी तलाश कर रही है। रिपोर्ट्स की माने तो पुलिस उस आरोपी की तलाश में पूरी दिलो जान से लगी हुई है। इस पूरे मामले पर सुखेर थाना पुलिस ने बताया कि बीते दिनों कुछ बदमाशों ने मिलकर एक युवक को बड़गांव से कार में डालकर अपहरण कर लिया था। इसके बाद उस युवक को रामागांव के एक मकान में कैद कर उसके साथ मारपीट की और परिजनों से फिरौती की मांग भी की थी। पुलिस की ओर से मामले पर आगे बताया गया कि जब मामले में की जानकारी पुलिस को लगी तो पुलिस ने रामागांव के दबिश दी। पुलिस की दबिश की सूचना मिलते ही आरोपियों ने युवक को गीतांजलि हॉस्पिटल के पास रोड पर छोड़ दिया था। इस मामले में पुलिस ने अभी तक दो आरोपी को गिरफ्तार किया है और अन्य फरार आरोपी की तलाश अभी भी जारी है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए India Time 24 News.
खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।